अंतरिक्ष बहुत बड़ा है, सचमुच बहुत बड़ा, लेकिन इस विशाल विस्तार के एक कोने में हमारा घर है, सौर मंडल, ये एक कॉस्मिक परिवार जैसा है, जिसके बीच में सूर्य है, और आठ ग्रहे उसके चारों ओर नाच रहे हैं, यहां है बुद्ध सबसे इस दोड़ने वाला और शुक जो रहस्यों में छुपा हुआ है, फिर आती है हमारी अपनी पृत्वी, जो जीवन से भरी हुई है, इसके बाद है मंगल, लाल ग्रह, फिर ब्रहस्पती, विशालकाय, और हम शनी को कैसे भूल सकते हैं, उसकी खूबसूरत रिंग्स के साथ यूरेनस, बरफीला विशालकाय और नेप्चून सूर्य से सबसे दूर का ग्रह, लेकिन ये ग्रह इतने सठीक रास्तों पर कैसे चलते हैं, ये बस अंत्रिक्ष में इधर उधर क्यो नहीं भटक जाते हैं, खैर, यहां एक बहुत ही बुधिमान खगोल शास्त्री की कहानी आती है, जिनका नाम था जोहानेस केपलर. कल्पना करो एक जासूस की, लेकिन धर्ती पर अपराध हल करने की बजाए, ये जासूस आस्मान के रहसियों को सुलजाने की कोशिश कर रहा था. वो थे जोहानेस केपलर, एक बहुत ही बुधिमान व्यक्ती जो सैकड़ों साल पहले रहते थे. केपलर ग्रहों की गति से बहुत आकरशित थे. उन्होंने तारों का अध्ययन किया, बहुत ध्यान से अवलोकन किये, और संख्याओं का विशलेशन किया, और ये सब कुछ उन्होंने ब्रह्मान को चलाने वाले नियमों को खोजने के लिए किया. और केपलर ने क्या खोजा, उन्होंने पाया कि ग्रह बस यूही इधर उधर नहीं घुमते, उनकी गति कुछ खास नियमों का पालन करती है. गणिती ये पैटर्न जो अंतरिक्ष में हर जगह पहले हुए है. ये पैटर्न केपलर के ग्रहों की गति के नियम कहला है, और इन जाते हैं, लेकिन केपलर के अवलोकनों ने कुछ अलग ही बताया. उन्होंने खोजा कि ग्रह असल में दीर घवरित कक्षाओं में यात्रा करते हैं, जो कि थोड़े से चपटे गोल आकार होते हैं. कल्पना करो एक रेस ट्रैक जो अंडे के आकार का है, बिलकुल गोल नही ग्रहों की कक्षा भी कुछ ऐसी ही होती है. यह खोज, जिसे केपलर का पहला नियम कहा जाता है, बहुत महत्रपूर्ण थी. इसका मतलब था कि ग्रह की सूर्य से दूरी हमेशा एक जैसी नहीं रहती. कभी-कभी यह सूर्य के पास होता है, और कभी-कभी यह दूर होता है. और यह दूरी का अंतर ग्रह की गती को प्रभावित करता है, जब यह अपनी कक्षा में घूमता है. भाग चार, एक कॉस्मिक डांस केपलर का दूसरा नियम. कल्पना करो, एक आइस स्केटर बर्फ पर घूम रहा है. जब वो अपने हाथों को अपने शरीर के पास खींचत है, है ना? ग्रह भी अंतरिक्ष में कुछ ऐसा ही करते हैं. जैसे ही कोई ग्रह सूर्य के करीब आता है, उसकी गती तेज हो जाती है. और जैसे ही यह दूर जाता है, इसकी गती धीमी हो जाती है. केपलर का दूसरा नियम, समान क्षेत्र फल का नियम, इसे बहुत ही फूप क्षेत्र फल बनाती है, जैसे एक विशाल कॉस्मिक पाई का एक तुखडा. केपलर ने महसूस किया कि समान समय अंतराल के लिए यह चेत्र फल हमेशा समान रहता है. इसलिए जब ग्रह सूर्य के करीब होता है और रेखा जोटी होती है, तो ग्रह को समान क्षेत्र फल बना केपलर का तीसरा नियम केपलर का तीसरा नियम एक ग्रह की सूर्य से दूरी और एक चक्कर पूरा करने में लगने वाले समय के बीच के संबंद के बारे में है सरल शब्दों में सूर्य से जितना दूर कोई ग्रह होता है उसे घूमने में उतना ही अधिक समय लगता है इसे इस तरह समझें कल्पना करो कि आपको एक छोटे से पार्क के चारों ओर और फिर एक बहुत बड़े पार्क के चारों ओर घूमना है बड़े पार्क के चारों ओर घूमने में आपको अधिक समय लगेगा है ना? इसी तरह सूर्य से दूर स्थित ग्रहों को परिक्रमा करने के लिए एक बहुत बड़ा पार्क मिलता है। इसलिए सूर्य के चारों और उनका चक्कर लगाने में अधिक समय लगता है। केपलर ने इस संबंध की गणना के लिए एक सटी गणितिय सूत्र भी खोज निकाला, जिससे ब्रह्मांड को समझने के हमारे नजरिये में एक सुन्दर सामंजस्य आभी ही।